परिंदे रुक मत, तुझ में जान बाकी है, मंजिल दूर है, बहुत उड़ान बाकी है। यूँ ही नहीं मिलती रब की मेहरबानी, एक से बढ़कर एक इम्तिहान बाकी है। जिंदगी की जंग में है हौसला जरूरी, जीतने के लिए सारा जहान बाकी है। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं शिक्षण अभिरुचि यानी टीचिंग एप्टीट्यूड के ग्यारह ऐसे महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न पत्र जो कि विगत वर्षों में कई परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। आपको सुझाव है कि यदि आप टीचिंग से संबंधित किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। आइए शुरू करते हैं आज की इस शानदार वीडियो को। जैसे कि आप देख पा रहे हैं शिक्षण अभिरुचि के अति महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है, विद्यार्थियों की अकादमिक निष्पादन को सुधार सकता है यदि अभिभावक को उत्साहित किया जाए कि। इसका तात्पर्य यह हुआ कि यदि विद्यार्थियों की अकादमिक निष्पादन को सुधारना है तो इसके लिए अभिभावकों को उत्साहित किया जाना चाहिए किस कार्य के लिए। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन को, बच्चों के कार्य का निरीक्षण करने के लिए। तो यदि बच्चों के अभिभावकों को, उनके पेरेंट्स को बच्चों के गृह कार्य, उनके स्कूल कार्य का निरीक्षण करने के लिए उत्साहित किया जाएगा तो इससे विद्यार्थियों की अकादमिक निष्पादन को सुधारा जा सकता है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन को, बच्चों के कार्य का निरीक्षण करने के लिए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दो, यहां पर पूछा गया है, आपकी कक्षा में एक छात्र के प्राय विलंब से आने पर, यानी आपकी कक्षा में कोई छात्र प्रतिदिन विलंब से आता है यानी देरी से आता है तो आप क्या करेंगे? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन घ, कारण की जानकारी के अनुसार निर्णय लेंगे। यदि कोई छात्र या छात्रा भी हो सकती है आपकी कक्षा में लगभग प्रतिदिन विलंब से आता है, देर से आता है, तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले उसके विलंब से आने के कारण की जानकारी प्राप्त करेंगे और जब आपको उसके देरी से आने की जानकारी प्राप्त हो जाएगी फिर आप उसके अकॉर्डिंग निर्णय लेंगे। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन घ। ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, आप ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न, खिलौनों की आयु कहा जाता है। ये प्रश्न में कई बार पूछा जा चुका है। खिलौनों की आयु, सही उत्तर होगा ऑप्शन को पूर्व बाल्यावस्था। पूर्व बाल्यावस्था को खिलौनों की आयु कहा जाता है। यदि पूर्व बाल्यावस्था की बात करें तो यह बच्चे की तीन वर्ष से छः आयु वर्ष के बीच होती है। यदि जब बच्चा तीन वर्ष से छः वर्ष का होता है उससे पूर्व बाल्यावस्था कहते हैं। इस आयु वर्ग के बच्चों को खिलौने के प्रति लगाव होता है, क्योंकि इस अवस्था में बालक अपने खिलौनों के साथ ही अपना मन बहलाता है। इसलिए खिलौनों की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को, जिसकी एज होती है तीन से छः वर्ष। इसी संदर्भ में एक बाल मनोवैज्ञानिक हुए हैं स्टेनली हॉल, तो उन्होंने पूर्व बाल्यावस्था के बारे में कहा है, यानी खिलौने की अवस्था के बारे में कहा है, बच्चों के खेल उन कार्यों की पुनरावृत्ति है जो सृष्टि के प्रारंभ से ही उनके पूर्वज करते आ रहे हैं। तो खेलना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, यह नेचुरल प्रोसेस है। हर बच्चा खेलेगा क्योंकि यह स्वाभाविक प्रक्रिया है, अर्थात सृष्टि के प्रारंभ से उनके पूर्वज इसे करते आ रहे हैं। इस प्रकार खिलौने की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को, जो तीन से छः वर्ष के बीच मानी जाती है। तो ये प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, आप ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न, इस प्रश्न में पूछा गया है, एक स्कूल जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। लड़की की मां ने उससे कहा कि कमरे के बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है, कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती है। यह उदाहरण है, यह उदाहरण किससे संबंधित है? यानी एक लड़की स्कूल जाती है और उसने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। लड़की की माँ ने कहा कि कमरे के बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार जब घर में आती है तो कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाती है और उस कोट को खूंटी पर टांग देती है। तो यह क्रिया या यह जो प्रक्रिया है वह किस अधिगम, किस लर्निंग की तरफ संकेत कर रही है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन को, श्रृंखलागत अधिगम का। तो ये श्रृंखलागत अधिगम का एग्जाम्पल है, इसे आप ध्यान में रखिए। यदि इस प्रकार के कोई प्रश्न आते हैं तो आप आसानी से इन्हें हैंडल कर सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
प्रश्न नंबर पाँच, इसमें पूछा गया है, जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है, न कि प्रत्यक्ष अनुभव से कहा जा सकता है। यानी एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर लर्निंग करता है, न कि डायरेक्ट एक्सपीरियंस से, तो इसे क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब होगा सामाजिक अधिगम। सामाजिक अधिगम इसे कहा जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ख। तो आप इसे ध्यान में रखिए। तो सोशल लर्निंग कहोगे आप जब व्यक्ति दूसरे के बिहेव को देखकर सीखता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छह। इस प्रश्न में पूछा गया है, निशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। निशक्त का मतलब होता है असहाय, जो फिजिकली डिसेबल होते हैं, किसी भी कारण से हो सकते हैं, मेंटली फिजिकली हो सकते हैं। तो निशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। इसमें से कौन सा प्रावधान उनके लिए किया जा सकता है, इसे हमें बताना है। सही जवाब होगा ऑप्शन गो, समावेशित शिक्षा द्वारा। तो समावेशित शिक्षा के माध्यम से आप निशक्त बालकों की शिक्षा को आगे बढ़ा सकते हैं। समावेशी का मतलब होता है इंक्लूसिव, यानी इंक्लूसिव मेथड से आप निशक्त बालकों की शिक्षा को प्रमोट कर सकते हैं। और यदि शिक्षा के समावेशीकरण की बात करें, समावेशी शिक्षा की बात करें, तो विशेष शैक्षणिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सामान्य छात्र और एक दिव्यांग को समान शिक्षा प्राप्ति के अवसर मिलने चाहिए। इसमें एक सामान्य छात्र एक दिव्यांग छात्र के साथ विद्यालय में अधिकतर समय बिताता है। तो सामान्य छात्रों के साथ, यानी जो बच्चे अच्छे हैं फिजिकली मेंटली, उनके साथ कोई निशक्त या असहाय बालक भी सीखे तो उसे ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, यानी उसे अपने आप पर इस प्रकार की भावना नहीं आएगी, निगेटिविटी नहीं आएगी। तो जब सामान्य बालक के साथ एक दिव्यांग बालक या निशक्त बालक, असहाय बालक सीखेगा तो उससे दोनों बराबर तरीके से आगे बढ़ेंगे। तो इस प्रकार के बच्चों के लिए समावेशी शिक्षा होनी चाहिए, जहां सामान्य और निशक्त दोनों प्रकार के बच्चे साथ-साथ पढ़ेंगे, तो एक दूसरे के प्रति बुरी भावना उससे नहीं बढ़ेगी। अगला प्रश्न, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? यानी जो प्राइमरी स्कूल होते हैं वहाँ के बालकों के लिए किसे बेहतर मानते हैं? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं चार, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ख, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। तो विद्यालय में जो बच्चे होते हैं उनके लिए स्वयं के द्वारा किया गया एक्सपीरियंस सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। यानी जब बच्चा स्वयं कार्य करता है, स्वयं एक्सपीरियंस करता है, तो इससे ज़्यादा सीखता है। तो प्राइमरी स्कूल में बच्चों के लिए स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव सबसे बेहतर माना जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ। जैसे कि देख पा रहे हैं, यहाँ पूछा गया है मौखिक संचार में व्यवधान को कहते हैं। यानी जब आप ओरल कम्युनिकेशन करोगे तो उसमें व्यवधान को क्या कहेंगे? सही जवाब होगा ऑप्शन घ, एंट्रोपी। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, एंट्रोपी इसे कहा जाएगा, ठीक है। और यदि एंट्रोपी की बात करें तो ऊष्मागतिकी में एंट्रोपी एक भौतिक राशि है जो सीधे मापी नहीं जाती बल्कि गणना की जाती है। इसका मान निकाला जाता है और इसका जो प्रतीक है ये एस है, एस से इसे डिनोट करते हैं। तो 1877 में लुडविग बोल्ट्जमान ने सर्वप्रथम एंट्रोपी की परिक्रियता पर आधारित परिभाषा दी थी। तो मौखिक संचार में व्यवधान को कहते हैं एंट्रोपी। ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। तो एंट्रोपी एक भौतिक राशि है जिसकी गणना की जा सकती है। मोटे तौर पर यह किसी ऊष्मागतिक निकाय के अव्यवस्था यानी डिसऑर्डर को मापता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम द्वारा भी एक नई संकल्पना का समावेश होता है, यह एंट्रोपी की संकल्पना है। तो आप ध्यान रखिए, इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन घ। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर नौ। यहाँ पर पूछा गया है छाया चित्रों का डॉट डॉट है करना आसान नहीं है, यानी छाया चित्रों का क्या करना आसान नहीं है। सही जवाब होगा ऑप्शन को विसंकेतन। विसंकेतन करना काफी डिफिकल्ट होता है छाया चित्रों का। विसंकेतन का मतलब होता है संकेतों को समझना, संकेतों को समझने को कहते हैं विसंकेतन। अंग्रेजी में इसे कहेंगे डिकोडिंग। आपने कोड डिकोड यानी कोडिंग डिकोडिंग सुना होगा। तो विसंकेतन को यदि हम अच्छे से समझें तो इसका मतलब है संकेतों को समझना, और अंग्रेजी में इसे कहेंगे डिकोडिंग यानी डिकोड करना, कोड को डिकोड करना। तो छाया चित्रों का विसंकेतन करना आसान नहीं है। यह प्रश्न भी कई बार पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने इसे यहाँ पर दिया है। अगला प्रश्न, निम्न में से शिक्षण का सर्वोत्तम ढंग कौन सा है?
तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ख, प्रदर्शन यानी एग्जीबिशन। शिक्षण का सबसे अच्छा तरीका, सर्वोत्तम ढंग माना जाता है प्रदर्शन। व्याख्यान तो लेक्चर हो गया, विचार विमर्श डिस्कस हो गया, वर्णन नरेट करना हो गया। तो सबसे अच्छा है प्रदर्शन, यानी जब कहीं पर प्रदर्शनी लगती है, एग्जीबिशन होता है, तो आप बच्चों को वहाँ पर ले जाओगे, अलग-अलग प्रदर्शनियाँ वो देखेंगे, उससे उनके मस्तिष्क में कई विचार, कई क्रियाकलाप आएंगे, क्रिएटिविटी बढ़ेगी। तो प्रदर्शन के माध्यम से शिक्षण किया जा सकता है। इसलिए बच्चों को कई बार भ्रमण पर ले जाया जाता है या विद्यालयों में प्रदर्शनियाँ लगाई जाती हैं, जिससे उनके मस्तिष्क में नए विचारों का जन्म होता है। आज का आखिरी प्रश्न, कोठारी कमीशन की संस्तुति के अनुसार प्रथम डिग्री कोर्स की अवधि होनी चाहिए। आपने कोठारी कमीशन पढ़ा होगा, तो कोठारी कमीशन की संस्तुति के अनुसार जो प्रथम डिग्री कोर्स है, जैसे बीए होता, बीएससी, बीकॉम, यानी स्नातक आप कह सकते हैं, प्रथम डिग्री कोर्स स्नातक ही होता है, और प्रास्नातक द्वितीय डिग्री कोर्स आप मान सकते हो। तो कोठारी कमीशन की संस्तुति के अनुसार प्रथम डिग्री कोर्स की अवधि कितनी होनी चाहिए? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ख, तीन वर्ष। तो प्रथम डिग्री कोर्स की अवधि होनी चाहिए तीन वर्ष, इस प्रकार इसका सही जवाब ऑप्शन ख होगा। तो आज ग्यारह प्रश्न थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मुझे लगता है ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे होंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट करो कि वीडियो आपको कैसी लग रही है। चैनल को सब्सक्राइब करने से हर वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल फ़ोन पर पहुंचेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बने रहिए गंगा प्रकाश वैश्विक के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कंटिन्यू मेहनत करते रहिए और शिक्षा विभाग में अपना कैरियर बनाकर जल्द से जल्द एंट्री करिए। Thank you.